Welcome to my YouTube channel Arya and Aditya classes. दोस्तों, आज के वीडियो के अंदर हम चैप्टर नंबर थर्ड जो class 8 का है, science का है, इसका coal and petroleum, इसके मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन जो है इस वीडियो के अंदर अब हम देखेंगे। इजी वे में हम समझने की कोशिश करेंगे। कम से कम समय के अंदर जो है जितने ऑब्जेक्टिव हैं जो एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत इंपॉर्टेंट हैं, ये सभी जो है हम क्वेश्चन इसके अंदर करेंगे। चलिए शुरू करते हैं। पहला क्वेश्चन है फॉसिल फ्यूल्स आर। जो फॉसिल फ्यूल्स होते हैं वो क्या होते हैं? तो फॉसिल फ्यूल के अंदर देखिए कोल को माना जाता है, कोल मतलब कोयला, petroleum आप जानते ही हैं, नेचुरल गैस जैसे सीएनजी हो गया, ये सब हो गया, एलपीजी गैस हो गया, ये नेचुरल गैसेस हैं, ये ऑल ऑफ these इसके अंदर जो है ऑप्शन करेक्ट होगा। नेक्स्ट जो है least polluting fuel for the vehicle. Least मतलब सबसे कम जो है, पॉल्यूटिंग मतलब प्रदूषण फैलाने वाला, फ्यूल मतलब ईंधन, फॉर व्हीकल मतलब गाड़ियों के लिए, तो सबसे कम जो प्रदूषण फैलाने वाला जो है गाड़ियों को ईंधन कौन सा है? तो सीएनजी। पेट्रोल से बहुत ज़्यादा पॉल्यूशन होता है, डीजल से भी होता है, और कैरोसिन, कैरोसिन भी आप जानते होंगे। तो सीएनजी जो है सबसे लीस्ट पॉल्यूटेड इसमें है ऑप्शन। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है third number, inexhaustive natural resources. तो इनएग्जॉस्टिव नेचुरल रिसोर्सेज जो कभी ना ख़त्म होने वाला है, ऐसा रिसोर्सेज कौन सा है? तो इसका ऑप्शन होगा एयर। एयर जो है आपका इनएग्जॉस्टिबल जो है ये नेचुरल रिसोर्सेज है। कोल आपका जो है समाप्त हो जाएगा, इसके बाद इस इन सब में जो है इनएग्जॉस्टिबल जो है एयर है, तो ये आपको ध्यान रखना है। नेचुरल गैस भी खत्म हो सकती है, मिनरल्स भी खत्म हो सकते हैं, लेकिन एयर जो है आपको ख़त्म नहीं होगा, ये रिन्यू होती रहती हैं। उसके बाद the product obtained from the coal, तो कोल से the, the product obtained from coal वो क्या है? कोक। तो आपको ऑप्शन याद रखना है कोक। चलिए इसके अंदर देखिए ये इमेज है कोक की, ताकि आपको पता चल जाएगा कि कोक किस तरह से होता है, तो ये आप देख सकते हैं। उसके बाद देखिए almost pure form of the carbon, तो कार्बन ये सभी जो है कार्बन प्रोडक्ट ही हैं। <clears throat> कोक हो गया, कोल हो गया, तो इसमें कोलतार हो गया, तो कोलतार, कोक, कोल गैस, इनमें से सबसे जो है ऑलमोस्ट मतलब अधिकतम जो है प्योर जो फॉर्म है कार्बन का वो है कोक। तो ये भी आपको ध्यान में रखना है कि कोक क्या है। उसके बाद यदि नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करें, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है which product of the petroleum. Petroleum का ऐसा कौन सा प्रोडक्ट है? petroleum, ये petroleum के ही प्रोडक्ट हैं। तो पेंट बनाने के लिए जो यूज किया जाता है, तो जो पेंट बनाने के लिए यूज किया जाता है उसका नाम है बिटुमेन। ध्यान रखना है आपको, जो पेंट बनाने के लिए petroleum प्रोडक्ट यूज किया जाता है उसे हम बोलते हैं bitumen, B I T U M E N. तो इसका ऑप्शन जो है ऑप्शन नंबर ए जो है इसका करेक्ट आंसर होगा बिटुमेन। यहाँ इमेज के माध्यम से आप देख भी सकते हैं कि बिटुमेन ये petroleum प्रोडक्ट है, इस तरह का होता है जो बेस के लिए यूज किया जाता है पेंट बनाने के लिए, तो ये बिटुमेन petroleum प्रोडक्ट है।
उसके बाद नेक्स्ट है which natural resource is also called black gold. तो किस नेचुरल रिसोर्स को हम ब्लैक गोल्ड या काला सोना बोलते हैं? तो वो है petroleum, P E T R O L E U M. याद रखिए बार बार ये स्पेलिंग आ रही है petroleum, P E T R O petro और L E U M petroleum. तो ब्लैक गोल्ड जो है petroleum को बोला जाता है। उसके बाद नेक्स्ट आप देखेंगे, नेक्स्ट है wild life is a natural resource. Wild life जो है नेचुरल रिसोर्स है, तो ये कैसा है? इनएग्जॉस्टिबल है, तो ये जो है ये ख़त्म हो सकता है। तो वाइल्ड लाइफ कैसा रिसोर्स है? वाइल्ड लाइफ एक एग्जॉस्टिबल रिसोर्स है जो कि ख़त्म हो सकता है, हो जाएगा। उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है question number nine. Question number nine के अंदर देखिए naphthalene ball are obtained from. तो जो नेफ्थलीन बॉल बनाई जाती है, आपने देखा होगा नेफ्थलीन बॉल कपड़े वगैरह में रखा जाता है ताकि जो उसमें महक ना आए, या बाथरूम में यूज की जाती है। तो naphthalene balls are obtained from, ये भी कोलतार से ही बनाई जाती है। तो ध्यान रखना है नेफ्थलीन बॉल कोलतार से ही बनाई जाती है, ऑब्टेन फ्रॉम कोलतार। उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है as a source of heat is used. तो सोर्स ऑफ हीट, हीट के लिए क्या यूज किया जाता है? देखिए पैराफिन वैक्स की कोल गैस की कोल तार की कोक। तो कोल गैस यूज किया जाता है हीट के लिए, हीट मतलब गर्मी पैदा करने के लिए, गर्म के लिए जो है कोल गैस यूज किया जाता है। तो सी ओ ए एल कोल और जी ए एस, ये आपको याद रखना है जो हीट के लिए यूज की जाती है। तो इस तरह से आपको याद रखना है, हीट के लिए कोल गैस यूज की जाती है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, नेक्स्ट क्वेश्चन के अंदर आप देखेंगे read the statement carefully, read the statement carefully, ये सब दिया हुआ है। इसमें एक्स वाई जेड ये तीन ऑप्शन दिए हुए हैं, तीनों को देखना है और फिर ऑप्शन में कौन सा किसका डेफिनेशन है या किसमें सेट होगा। देखिए it is a fossil fuel, ये एक फॉसिल फ्यूल है। It is used in thermal power, ये कहाँ यूज किया जाता है? थर्मल पावर प्लांट में यूज किया जाता है। टू प्रोड्यूस इलेक्ट्रिसिटी, इलेक्ट्रिसिटी को उत्पन्न करने के लिए थर्मल पावर में यूज किया जाता है प्लांटों में, तो उसे हम बोलते हैं क्या है? कोल। ध्यान रखना है कोयले का यूज जो है थर्मल पावर में जो इलेक्ट्रिसिटी यूज की जाती है, वो प्रोड्यूस की जाती है, वहाँ यूज किया जाता है। दूसरा है it is a porous and black substance. Porous मतलब छोटे छोटे इसमें छिद्र होते हैं, तो ये जो है it is porous और ब्लैक सब्सटेंस, ब्लैक कलर का होता है, almost pure form the carbon, और ये कार्बन का प्योर फॉर्म, अधिकतम प्योर फॉर्म होता है, तो ध्यान रखना है ऐसा प्योर फॉर्म जो है कोको बोला जाता है। उसके बाद नेक्स्ट है it is a mixture of about 200 substance, जिसमें 200 से अधिक जो है पदार्थ जो है मिक्स मिले हुए होते हैं, उसे हम बोलते हैं कोलतार।
तो जो प्योरेस्ट फॉर्म होता है वो हो गया आपका जो है कोक, और जो 200 सब्सटेंस जिसमें मिले होते हैं उसे हम कोलतार बोलते हैं, और थर्मल पावर में जो यूज किया जाता है उसे हम कोल बोलते हैं। आई होप आपको ये जो है पूरे क्वेश्चन दस के दे, इसमें जो ग्यारह क्वेश्चन है ये पूरे आपको जो है समझ में आ गए होंगे। यदि आपको आपके लिए फ़ायदेमंद है तो आपको इस चैनल को जो है लाइक करना है और सब्सक्राइब करना है, लाइक एंड सब्सक्राइब करना है और दोस्तों को शेयर करिए ताकि मैं और भी इससे रिलेटेड वीडियो आपको जो है बनाता रहूँ, आपके लिए मैं मेहनत करता रहूँ। आप कम से कम इन वीडियो समय में आप वीडियो के माध्यम से आप अध्ययन से रिलेटेड जो MP Board के लिए बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है और इसी से मैक्सिमम क्वेश्चन आते हैं, अच्छे परसेंट आप गेन कर सकते हैं, आपको मेरे चैनल के अंदर मिल जाएगा। जय हिंद, जय भारत।